हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का filmy khabri में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ey kya bolti tu गाने के बारे में, जो कि फिल्म पुष्पा the rule में आने वाला है। इस गाने और फिल्म से जुड़ा अपडेट हमारे पास है, वही अपडेट हम आपके साथ आज शेयर करने वाले हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ हर रोज आपके फेवरेट स्टार्स और Bollywood से जुड़ी अपडेट्स लाते रहते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं गाने की, जिसका नाम होने वाला है ey kya bolti tu। तो इस गाने में हमें disha patani दिखने वाली हैं और उनके साथ हमारे पुष्पा भाऊ ठुमके लगाते दिखाई देंगे। इस गाने की शूटिंग फिलहाल मुंबई में फिल्म सिटी में चल रही है और ये गाना एक Item song होने वाला है। इस गाने की शूटिंग एक हफ्ते तक कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद ये गाना पोस्ट production में जाएगा, जिसमें चार दिन का समय लगेगा और उसके बाद ये गाना रिलीज कर दिया जाएगा। वहीं बात करें फिल्म पुष्पा the rule के बारे में, तो allu arjun की फिल्म पुष्पा the rule को लेकर सोशल मीडिया पर काफी बज़ है। कुछ समय पहले ही अल्लू का लुक भी रिवील किया गया था, जिसमें वो जबरदस्त अंदाज में दिखे थे। कहा जा रहा है कि मूवी इस साल के अंत तक सिनेमाघरों में आने वाली है और इस बीच अब नया अपडेट आया है कि जिसे जानकर आप खुश हो जाएंगे। रिपोर्ट्स की माने तो इसमें अब रणवीर सिंह की भी एंट्री हो गई है। रणवीर सिंह Bollywood का जाना पहचाना नाम है। पिछली बार वो रोहित शेट्टी की फिल्म सर्कस में नजर आए थे। हालांकि मूवी बुरी तरह से बॉक्स ऑफिस पर पिट गई थी। ऐसे में अब allu arjun की फिल्म पुष्पा the rule से रणवीर का जुड़ना उनके लिए फायदा साबित हो सकता है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो रणवीर का कैमियो रोल होने वाला है और वो एक पुलिस ऑफिसर के किरदार में दिखाई देंगे। फिल्म पुष्पा the rule में रणवीर सिंह एक नॉर्थ इंडियन पुलिस वाले के रोल में होंगे, जिसकी मुलाकात पुष्पा से होगी। कहानी में यह बड़ा बदलाव लाएगा। अब देखना यह है कि रणवीर पुष्पा की ये जोड़ी क्या कमाल दिखा पाती है। वहीं रणवीर की फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी का पोस्टर भी रिलीज हो गया है और ये फिल्म अट्ठाईस जुलाई को रिलीज होने वाली है। पुष्पा the rule के निर्माताओं ने फिल्म का टीजर कुछ समय पहले ही जारी किया था। टीजर के अंत में पुष्पा यानी allu arjun की एक झलक सामने आती है, जो टाइगर के सामने खुद को शॉल लपेटे नजर आते हैं, अपना सिग्नेचर स्टेप करते हैं। इसके बाद लोग पुष्पा के वापस आने का जश्न मनाते हैं। पुष्पा इसमें कहता दिखता है कि अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया, लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझ लो पुष्पा आया है। तो दोस्तों, फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही। अब आप हमें बताइए आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं फिल्म pushpa 2 के लिए, और आपको क्या लगता है कि ये फिल्म पहली वाली फिल्म की ही तरह सुपर डुपर हिट होगी या फिर नहीं। हमें ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में, और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल filmy khabri को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।